नमस्कार, आप सभी का against corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम आरटीआई एक्ट के माध्यम से भ्रष्टाचार का पता चलने पर हम लोग क्या-क्या कर सकते हैं, उस पर क्या-क्या किया जा सकता है। इसके बारे में निश्चित रूप से आप लोग अवश्य जानें तथा बिना स्किप किए हुए इसे पूरा अवश्य देखें। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, जो नए हैं, जो अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से भ्रष्टाचार के खिलाफ ही अधिकांश वीडियो के माध्यम से आप लोगों को अच्छी जानकारी, कारगर जानकारी और साक्ष्य के साथ दिखाई जाती है। तथा इसे इतना शेयर करें कि हर किसी भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके तथा उपयोगी लगे तो एक लाइक अवश्य कर देंगे। तो चलिए जानते हैं हम लोग सत्यमेव जयते आरटीआई के माध्यम से भ्रष्टाचार का पता चलने पर क्या-क्या किया जा सकता है। पहला है, भ्रष्टाचार भारत में दीमक की तरह फैलता जा रहा है और यह देश को खोखला करता जा रहा है। इसलिए हम सभी को भ्रष्टाचार के खिलाफ एक होकर लगातार बिना किसी डर भय के लड़ें, क्योंकि भ्रष्टाचार न तो कोई सरकार खत्म कर सकती है न ही कोई पदाधिकारी। इस कारण हम आम जनता को ही एक साथ लगातार भ्रष्टाचार के खिलाफ जागरूक होकर लड़ना पड़ेगा। तो कहने का तात्पर्य है, हम लोग ही, आम जनता ही इस पर लगातार चोट करके भ्रष्टाचार को ख़त्म कर सकते हैं, अपने अपने क्षेत्र को जागरूक कर सकते हैं। दूसरा है, आरटीआई के माध्यम से भ्रष्टाचार का पता चलता है तो साक्ष्य के साथ आप अपने अपने राज्य के लोकायुक्त के समक्ष अवश्य करें। राज्य में लोकायुक्त एक ऐसी संस्था है जहां भ्रष्टाचार के खिलाफ अच्छी और सख्त कार्रवाई की जा सकती है, आप लोग अवश्य करें। तीसरा है, लोकायुक्त के समक्ष शिकायतवाद दायर करने में कुछ आर्थिक खर्च व जानकारी की भी आवश्यकता है। जो सक्षम है वो अवश्य खुद या अधिवक्ता के माध्यम से शिकायतवाद दायर कर सकते हैं। इस तरह आप लोकायुक्त के समक्ष भी शिकायतवाद दर्ज करें। कैसे करेंगे, इस चैनल में अगले वीडियो में बताया जा चुका है। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लोकायुक्त के समक्ष कैसे शिकायतवाद दायर करेंगे उसकी जानकारी ले सकते हैं। चौथा है, जो आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है वे अपने अपने राज्य के निगरानी विभाग में साक्ष्य के साथ शिकायत पत्र, ईमेल या कार्यालय में जाकर अवश्य कर दें। यदि आप जो भी शिकायत किए हैं उसका साक्ष्य और एक लिस्ट बना के आप पत्र के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से या निगरानी विभाग में जाके अपने अपने राज्य के निगरानी विभाग में उसकी शिकायत अवश्य कर दें। पाँच, यदि भ्रष्टाचार बहुत ही गंभीर एवं बड़े स्तर पर किया गया है एवं भ्रष्टाचार को उजागर करने वाले पर जान माल की क्षति की भी संभावना बनी हुई है तो वह अपने शिकायत को संबंधित कोर्ट में भी अवश्य दायर करें। छठा, भ्रष्टाचार को उजागर होने पर विभाग के वरीय पदाधिकारी या सीएमओ कार्यालय या पीएमओ कार्यालय को अवश्य प्रेषित करें और एक माह बाद संबंधित कार्यालय से आरटीआई के माध्यम से ही की गई कार्रवाई की सूचना अवश्य मांगें। चौथा, हम जनता ही भ्रष्टाचार को ख़त्म कर सकते हैं, इस कारण अपने अपने क्षेत्र में आम जनता को भी इसकी जानकारी अवश्य दें। जय हिंद।